प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप्ड और नेवर मिस अनादर अप्डेट असलाम ओलेकूम वेलकम टू मैं चोनल टेक्निक अलिम मैं अचली शुरू करते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर में आप लोगों को दिखाने वाला हूं कि अपने किसी भी रियल में मुबाइल में डाइली डाटा रिमेंडर कैसे सेट करें आपका डाइली लीमिट क्रोस होने के बाद आपको डाटा रिमेंडर मिल जागा तो सबसे पहले आपको अपने मुबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है और इसके बाद आपको dual sim and mobile network वाले option पर क्लिक करना है अब यहाँ नीचे की तरफ scroll down करेंगे तो आपको daily data remainder का एक option मिल जाता है इस पर जाने के बाद आप यहाँ पर minimum 10 MB से लेकर maximum 100 GB तक select कर सकते हैं अगर आप अपने हिसाब से remainder set करना चाहते हैं तो आपको custom वाले option पर क्लिक करना है अब यहाँ पर अपने हिसाब से manually data इंटर कर सकते हैं तो आप लोगों को दिखाने के लिए मैं 950 MB इंटर कर देता हूँ और okay वाले option पर क्लिक करने के बाद आपके real me mobile में daily data remainder सेट हो जाएगा जब कभी भी आप अपने mobile में इस लिमिट को क्रोस करते हैं तो आपको data remainder का notification नल चाहेगा